नमस्कार, जय हिंद प्यारे बच्चों। और बहुत जानकर आपको खुशी होगी कि HDA डिफेंस एकेडमी में अपने पास जो बच्चा है ये अलीगढ़ से चल कर के हमारे पास आया है। बेटा क्या नाम है तुम्हारा?
इस्पाक खान।
इस्पाक खान नाम है इनका, अलीगढ़ से हमारे पास आए हैं ये और पिछले कई दिनों से हमारे साथ है ये बच्चा। और हमने डायरेक्ट इस्पाक को एक ही बात बोली थी, बेटा आप कम से भी कम चार से पाँच दिन हमारी एकेडमी में रह के देखो, उसके बाद जब आप फुल्ली सेटिस्फाई हो जाएं उसके बाद तब आप एडमिशन कराना। क्या बेटा मैं सही कह रहा हूँ?
जी सर।
और आप जैसे इतने दिन से हमारे पास रह रहे हो, लगभग पिछले कई दिनों से, खाना पीना और सारी व्यवस्था कैसी लगी?
सर सब चीज़ फर्स्ट क्लास है।
सारी चीज़ फर्स्ट क्लास।
जी सर।
अच्छा बेटा, अपने जो सर हैं जो मैथ्स पढ़ाते हैं आपको, वो कितने टाइम आपको पढ़ाते हैं?
सर उन्होंने सर जब से आया हूँ मुझे कहीं फ्री नहीं छोड़ा सर।
फिर ही नहीं छोड़ा।
नहीं सर।
<laughs> ऐसे हैं हमारे टीचर, यानी कि मतलब एक तो ये होता है दो घंटे, चार घंटे, छः घंटे, लेकिन हमारी कोशिश यही रहती है कि बच्चे को हम फ्री ना छोड़ें। फ्री छोड़ा जाता है बच्चे को खेलने के लिए और उसको शाम को वॉकिंग भी कराते हैं, मॉर्निंग में फिजिकल भी जाता है, लेकिन कोशिश यही रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा जो है व्यस्त रहे। तो बेटा आपको यहाँ का आने का कैसे पता चला?
सर HAPUR DEFENCE ACADEMY का एक चैनल है सर यूट्यूब पर, वहाँ पर सर एक शॉर्ट्स वीडियो देखी थी मैंने, जब उसके थ्रू आपके चैनल को मैंने विजिट किया तब मुझे यहाँ पे इसका सर पता चला एक्चुअल में है कहाँ पर।
हाँ। हाँ। हाँ।
तब यहाँ पर आया सर, मैंने यहीं पर आपको बताया सर कि मैं army टेक्निकल के लिए यहाँ पर तैयारी करने आया हूँ।
हाँ। army टेक्निकल का एग्ज़ाम है इस बच्चे का कल, और फिर जो है आगे का इसका प्लान सुन लेते हैं। आगे का प्लान क्या है बेटा आगे का?
हाँ सर कल मेरा तेरह तारीख को एग्ज़ाम है।
हाँ।
हाँ मेरठ ए आर ओ।
हाँ।
सर एग्ज़ाम देने के बाद सर आप ही के पास यहीं आऊँगा जब तक सर पेपर आउट रिजल्ट आउट नहीं हो जाता।
हाँ। जब तक रिजल्ट आउट नहीं हो जाता है बच्चा हमारे पास ही रहेगा और तैयारी करेगा लगातार, क्योंकि आरपीएफ की वैकेंसी आ रही है, यूपी पुलिस की वैकेंसी आ रही है, उधर army के बाद एयरफोर्स में वाई ग्रुप का भी एग्ज़ाम है, जो इस बच्चे की मन की इच्छा है कि सर मैं इंग्लिश में अच्छा हूँ और मैं चाहता हूँ कि एयरफोर्स भी मैं एक बार ट्राई करूँ। तो आप भी कहीं से भी हों जुड़ सकते हैं आकर के S D F A, HDA defence academy से। और जय हिंद, लव you so much.